कभी औकात चेक करना हो तो बैंक बैलेंस चेक कर लेना, नहीं तो इतना इतना गहरा डालूंगा ना, इतना लंबा डालूंगा कि एग्जाम्पल बना दूंगा पूरे देश के लिए। पठान हूं और पठान जब देता है तो एहसान नहीं करता और जब लेता है तो लिहाज नहीं करता।
एक्टर, मॉडल और इन्फ्लुएंसर साहिल खान यूं तो Bollywood से आउट हो चुके हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर विदेशी मॉडल्स के साथ अपनी बॉडी बिल्डिंग वाले वीडियोस को लेकर छाए रहते हैं। अपने इंस्टाग्राम पर बॉडी फ्लॉन्ट करते विदेशी हसीनाओं के साथ तुम साहिल अजीबोगरीब वीडियो शेयर करते रहते हैं। वहीं साहिल अक्सर अपनी वर्ल्ड टूर की तस्वीरें भी शेयर करते नजर आ जाते हैं, जहां वो कई खूबसूरत मॉडल्स के साथ पोज देते नजर आते हैं। उनकी ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर भी खूब सुर्खियां बटोरती हैं। वहीं इन दिनों साहिल खान विवादों में है। उन पर मनोज पाटिल नाम के बॉडी बिल्डर ने आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाया है। मनोज ने खुदकुशी की कोशिश की है और सुसाइड लेटर में साहिल को इसका जिम्मेदार बताया है। हालांकि साहिल खुद को बेकसूर बता रहे हैं। वेल, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर कैसे Bollywood का एक फ्लॉप अभिनेता ऐशो आराम की जिंदगी जीता है, करोड़ों रुपए खर्च करता है। अगर आप भी साहिल खान से जुड़ी ये बातें जानना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के एंड तक बने रहिए। साहिल खान का जन्म पाँच नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर को पश्चिम बंगाल के कोलकाता शहर में हुआ था। साहिल खान की मां चीनी और पिता मुस्लिम थे। साहिल के परिवार में उनकी दो बहनें भी हैं, जिनका नाम शाइस्ता और मरियम है। साहिल खान के पर्सनल लाइफ की अगर हम बात करें तो अपने शुरुआती दिनों में वो अपने परिवार और दोस्तों के ग्रुप में सबसे पतले और सबसे कमजोर व्यक्ति हुआ करते थे। कई बार इस बात पर उनका मजाक भी उड़ाया गया, जिसके बाद उन्होंने ठान लिया था कि उन्हें अपनी बॉडी पर काम करना है। साहिल को सिल्वेस्टर स्टेलोन की रॉकी आईवी देखने के बाद बॉडी बिल्डिंग की प्रेरणा भी मिली। तब से आज तक उन्होंने जिम करना बंद नहीं किया, जिसका जीता जागता सबूत उनकी बेहतरीन फिटनेस है। छोटी उम्र में ही उन्होंने जिम करना शुरू कर दिया था और अपनी बेहतरीन बॉडी बनाने के बाद वो अपना करियर बनाने के लिए मुंबई चले आए, जहां पर शुरू में उन्होंने कुछ म्यूजिक एल्बम्स में भी काम किया। इतना ही नहीं, उनकी बेहतरीन बॉडी को देखकर उनको जल्दी ही फिल्मों में काम भी मिल गया था। बता दें कि उन्होंने अपने करियर की शुरुआत नाचेंगे सारी रात के म्यूजिक वीडियो से की थी। साहिल ने बाद में म्यूजिक वीडियो ओ लैला में भी अभिनय किया, जहां वो निर्देशक एन चंद्रा की नजरों में आए, जिसके बाद एन चंद्रा ने उन्हें फिल्म style में लीड किरदार निभाने के लिए साइन किया। साल दो हज़ार एक में आई उनकी पहली फिल्म style के किरदार चंटू की भूमिका के लिए उन्हें बेहतरीन लुक और दमदार बॉडी की वजह से सैकड़ों लोगों ने पसंद करना शुरू कर दिया था। वेल, आपको बता दें कि साहिल को उनके Bollywood करियर की पहली फिल्म उनकी बॉडी की वजह से ही हासिल हुई थी। इस फिल्म में उनके साथ शर्मन जोशी, रिया सेन और शिल्पी मुदगल जैसी बड़ी अभिनेत्री ने काम किया था। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर भी जबरदस्त सफलता हासिल की थी। साहिल की पहली फिल्म के दो साल बाद साल दो हज़ार तीन में आई उनकी दूसरी Bollywood फिल्म और पहली फिल्म style का सीक्वल xcuse me ने भी काफी प्रसिद्धि हासिल की थी और साहिल को लोगों के बीच पहचाना जाने लगा। अपनी पहली दो फिल्मों की लगातार सफल होने के बाद साहिल को फिल्मों के ऑफर आने लगे, जिसके बाद साल दो हज़ार पाँच में साहिल को ये है जिंदगी फिल्म में काम करने का मौका मिला। साल दो हज़ार पाँच में ही साहिल ने डबल क्रॉस में भी अभिनय किया, लेकिन यह फिल्म फ्लॉप साबित हुई। बड़े पर्दे पर साहिल का जादू कम होने लगा। हालांकि साहिल ने बड़े पर्दे पर अमिताभ बच्चन जैसे बड़े बड़े अभिनेताओं के साथ काम किया। वह अपनी शुरुआती दो फिल्मों से प्रसिद्धि पाने वाले sahil khan लगातार दो फिल्मों में फ्लॉप रहे और जब ये फिल्में फ्लॉप हुई तब उनके Bollywood करियर को बहुत बड़ा झटका भी लगा, क्योंकि नए फिल्म निर्देशकों ने उन्हें अपनी फिल्मों में लेने से हाथ पीछे हटा लिए थे। इसके बाद साल दो हज़ार दस में साहिल को आखिरी बार फिल्म रामा the saviour में काम करते हुए देखा गया। ये फिल्म एक्शन एडवेंचर जैसे दृश्यों से भरपूर थी और इस बार उनके साथ डब्ल्यू डब्ल्यू ई के रेसलर the great खली और अभिनेत्री तनुश्री दत्ता को देखा गया। आपको बता दें कि ये फिल्म भी दर्शकों को कुछ खास पसंद नहीं आई और असफल साबित हुई। एक्टर sahil khan की पर्सनल लाइफ की अगर हम बात करें तो sahil khan ने निगार खान से इक्कीस सितंबर साल दो हज़ार चार को शादी की थी, लेकिन उनकी शादी जुलाई दो हज़ार पाँच तक ही टिक पाई। खबरें आई थी कि निगार खान ने भारत की नागरिकता पाने के लिए sahil khan से शादी की थी, लेकिन उनकी पत्नी ने sahil khan को लेकर एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि sahil khan गे हैं। sahil khan की कंट्रोवर्सीज की अगर बात की जाए तो साल दो हज़ार नौ में sahil khan और Bollywood अभिनेता tiger shroff की मां आयशा श्रॉफ के रिलेशनशिप ने भी जमकर सुर्खियां बटोरी थी। बता दें कि दोनों ने एक साथ मिलकर एक प्रोडक्शन कंपनी शुरू की थी। दोनों की एक कंपनी पाँच साल तक टिक पाई। इसके बाद साल दो हज़ार चौदह में दोनों के बीच पाँच करोड़ रुपए की हेराफेरी को लेकर लड़ाई भी छिड़ गई थी और आयशा ने साहिल के खिलाफ कानूनी मामला दर्ज करवाया था। बात कोर्ट तक पहुंच गई। सालों तक ये मुकदमा चलता रहा, जिसमें उन्होंने साहिल के ऊपर पैसों की हेराफेरी करने के भी इल्जाम लगाए थे। हालांकि अपनी सफाई देते हुए sahil khan ने बताया कि उन्होंने ये पैसा आयशा के साथ घूमने फिरने और उन दोनों की ऐशो आराम की जिंदगी में लुटाया है, क्योंकि वो रिलेशनशिप में थे। जब ये बात मीडिया के सामने आई तब आयशा श्रॉफ ने sahil khan को गे बताकर रिलेशनशिप वाली बात पर पर्दा डाल दिया। वाल आपको बता दें कि sahil khan ने आयशा श्रॉफ और अपनी प्राइवेट फोटोज भी कोर्ट के सामने पेश की थी, जिससे tiger shroff और जैकी श्रॉफ की इमेज पर भी काफी असर पड़ा था। इसके बाद आयशा ने मीडिया के सामने उन्हें गे बताकर रिलेशनशिप वाली बात पर पर्दा डालने की कोशिश की थी, लेकिन sahil khan ने आयशा श्रॉफ और अपनी प्राइवेट फोटोज कोर्ट के सामने पेश की थी। इतना ही नहीं, sahil khan salman khan से भी एक बार पंगा ले चुके हैं। एक इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिए sahil khan ने salman khan पर निशाना साधा था। सलमान की वजह से उनका करियर बर्बाद हो गया। सलमान ने उन्हें कई फिल्मों से निकलवा दिया, क्योंकि स्टारडस्ट की मैगजीन पर दो बड़े Bollywood खान यानी कि अभिनेता salman khan और अभिनेता शाहरुख खान के साथ एक उभरते हुए अभिनेता sahil khan की तस्वीर कवर पेज पर सामने थी। वेल दोस्तों, इतनी कंट्रोवर्सीज और Bollywood के फ्लॉप अभिनेता साबित होने के बाद भी sahil khan आज एक ऐशो आराम की जिंदगी जीते हैं। उनके पास बड़े बड़े बंगलोज हैं। इतना ही नहीं, उनके पास अपना प्राइवेट जेट भी है। आज sahil khan किसी बड़े अभिनेता की तरह अपनी ऐशो आराम की जिंदगी जी रहे हैं और साथ ही एक बिजनेसमैन की तरह भी अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। उनकी ऐशो आराम की जिंदगी देख सभी के मन में ये सवाल आता है कि आखिर साहिल खान इस तरीके से पैसा कैसे उड़ा लेते हैं। तो इस सवाल का जवाब है साहिल खान की फिटनेस। जी हाँ, फिल्में ना मिलने के चलते साहिल ने फिटनेस बिजनेस में कदम रखा। उन्होंने मसल्स एंड बीच नाम की जिम चैन शुरू कर दी थी, जिससे आज के समय लाखों करोड़ों रुपए वो कमा रहे हैं। साथ ही साथ वो बॉडी बिल्डर के जरिए लग्जरी लाइफ भी जी रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस फिटनेस ने उन्हें Bollywood तक का रास्ता दिखाया, एक फ्लॉप एक्टर साबित होने के बाद साहिल खान ने एक बार फिर से उसी फिटनेस को अपनी ताकत बना लिया और अब Sahil Khan best Indian fitness model में से एक हैं और उन्होंने फिटनेस में अपना बिजनेस शुरू किया है। आज वो लाखों करोड़ों उभरते हुए मेल मॉडल्स के लिए फिटनेस आइकन बन चुके हैं, उनके लिए एक इंस्पिरेशन बन चुके हैं। उन्होंने अपना जिम ओपन किया है जिसका नाम है लाइफ फिटनेस जिम और ये मुंबई में स्थित है। ये बाकी अन्य जिमों की तरह काफी अलग है और काफी बड़ा भी माना जाता है। इतना ही नहीं, अभी तक साहिल खान लगभग ग्यारह जिम खोल चुके हैं जो काफी महंगे और काफी लग्जरियस फील देने वाले हैं, जिसकी वजह से इन्हें एक मोटी फीस भी मिलती है और साहिल खान करोड़ों की कमाई करते हैं। इनमें से सबसे ज्यादा पॉपुलर दो जिम है। गोवा में साहिल ने सबसे हटकर एक ओपन एयर बीच जिम खोला है जो कि गोवा के एक शानदार बीच साइट पर ओपन है। ये भारत का पहला ओपन एयर वर्कआउट स्पेस है। इसके अलावा उनके पास दूसरा जिम भी है जो कि अहमदाबाद में बीस हजार स्क्वायर फीट का है। फिटनेस के लिए उनके पास कई ऐसी मशीन है जो भारत में किसी भी जिम में नहीं है। साहिल खान ने बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन नाम पर भी कई जिम खोले हैं। आपको बता दें कि साहिल खान सिर्फ अपने एक जिम से एक करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर लेते हैं, जो किसी दूसरे जिम वाले मालिक के लिए एक बहुत बड़ी बात है। Well, body builder Sahil Khan fitness freak हैं और उन्होंने काफी समय जिम में बिताया है, इसलिए वो एक ट्रेनर भी हैं और अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से ऑनलाइन कोचिंग भी देते हैं। भारत में salman khan के बाद साहिल खान दूसरे ऐसे एक्टर हैं जिनके यूट्यूब पर सबसे ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। इसके अलावा आपको जानकर हैरानी होगी कि साहिल अपने यूट्यूब चैनल के जरिए लोगों को जिम की ट्रेनिंग देते हैं और इनकी जिम ट्रेनिंग चौदह हफ्तों की फीस हजार यू एस डॉलर होती है, जो कि भारतीय रुपयों की कीमत में लगभग अस्सी हजार रुपए मानी जाती है। वेल, बहुत कम लोग जानते होंगे कि साहिल खान के सप्लीमेंट डिवाइन न्यूट्रिशन की बुनियाद साहिल खान ने खुद नहीं रखी, लेकिन फिर भी वो इससे करोड़ों का बिजनेस करते हैं। उन्होंने बस अपने नाम और अपनी पॉपुलैरिटी लोगों में दमदार तरीके से पहुंचाई और ये छोटी सी सप्लीमेंट कंपनी यानी कि वेदांत ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री के साथ बिजनेस डील करके उनके प्रोडक्ट को अपने नाम की मदद से लोगों तक पहुंचा रहे हैं। वेल, इससे कंपनी का नाम मार्केट में छा गया है, जिसके बाद कंपनी के प्रोडक्ट से होने वाली कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा साहिल खान की जेब में भी जाता है। इसके बाद साहिल खान कुछ और कंपनियों के साथ बिजनेस डील भी कर चुके हैं और अपने नाम से उनके प्रोडक्ट मार्केट में उतार देते हैं, जैसे my peanut butter, real mix energy drink और हंक वाटर। इसके अलावा Sahil Khan online supplement market place health X P के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। वेल, अपने दो मेन बिजनेस के अलावा साहिल खान कई बार किसी फिटनेस प्रोग्राम, इवेंट्स या किसी कंपनी के प्रमोशन में भी बतौर गेस्ट जाते हैं, जिसके लिए वो लाखों की फीस चार्ज करते हैं। वेल दोस्तों, आज साहिल खान एक फ्लॉप अभिनेता नहीं बल्कि एक मशहूर बिजनेसमैन और भारत के लाखों करोड़ों युवाओं के मॉडलिंग के लिए इंस्पिरेशन के तौर पर जाने जाते हैं। एक style आइकन के तौर पर साहिल खान इंडस्ट्री में आज भी खूब मशहूर हैं। वो बड़े बड़े अभिनेताओं को आज भी बॉडी बिल्डिंग के लिए और काफी ज्यादा हेल्थ एडवाइस देते हैं। वेल दोस्तों, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि साहिल खान की इन सभी बातों को जानकर आपको कैसा लगा और साहिल खान की इस ऐशो आराम की जिंदगी पर आपकी क्या राय है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। साथ ही टीवी इंडस्ट्री और Bollywood इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही चटपटी और मसालेदार खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।